हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. और दोस्तों आज हम बात करेंगे injection maxxtol xp के बारे में कि किस कंपनी का प्रोडक्ट है, पशुओं में किन किन बीमारियों में आप इस इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं, पशुओं में इस इंजेक्शन को देने की डोज क्या है और इस इंजेक्शन के विदड्रॉल पीरियड के बारे में। तो दोस्तों इस इंजेक्शन से रिलेटेड पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो दोस्त मेरे चैनल पर नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों injection maxxtol XP Intas company का एक बहुत ही लेटेस्ट और बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। दोस्तों सबसे पहले बात अगर हम इस इंजेक्शन के अगर कंटेंट की करें तो इस इंजेक्शन में जो कंटेंट डाला गया है दोस्तों वो है tolfenamic acid, जो कि इसमें पर एमएल में 80 mg डाला गया है। दोस्तों injection maxxtol xp एक non steroidal anti inflammatory drugs है। दोस्तों जब कभी भी आप इस इंजेक्शन का यूज पशुओं में करते हैं तो बहुत ही शानदार रिजल्ट आपको इस इंजेक्शन के पशुओं में देखने को मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं कि किन किन बीमारियों में आप इस इंजेक्शन का यूज पशुओं में कर सकते हैं। दोस्तों अगर पशु में मस्क्यूलोस्केलेटल डिसऑर्डर की अगर समस्या है कि पशु में इंजरी हो गई है, पशु की मसल फट गई है, पशु उठने बैठने में दिक्कत कर रहा है या पशु चलने फिरने में दिक्कत कर रहा है, तो दोस्तों उस कंडीशन में चॉइस ड्रग के रूप में आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों पशु में अगर रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट का अगर इन्फेक्शन हो गया है कि पशु सांस लेने में दिक्कत कर रहा है, पशु की सांस में आवाज़ आ रही है या पशु के लंग्स में इन्फ्लामेशन हो गई है, न्यूमोनिया का केस है या ब्रोंको न्यूमोनिया कंडीशन अगर पशु में हो गई है, तो दोस्तों उस कंडीशन में भी आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर पशु में मैमरी ग्लैंड का अगर इन्फेक्शन हो गया है, पशु के टीट में स्वेलिंग हो गई है या पशु के अडर में स्वेलिंग हो गई है, अक्यूट मस्टाइटिस का केस है, पशु अडर से या थनों से अगर टच नहीं करने दे रहा है, पशु पेन फील कर रहा है, तो दोस्तों उस कंडीशन में भी आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर पशु में यूरोजेनिटल ट्रैक्ट का अगर इन्फेक्शन हो गया है कि पशु के यूरिनरी ब्लैडर में अगर इन्फ्लामेशन हो गई है या पशु के यूरेथ्रा में इन्फ्लामेशन हो गई है या किडनी में पशु के स्वेलिंग है और पशु पेन फील कर रहा है, पशु पेशाब करने में दिक्कत कर रहा है या रुक रुक के पेशाब कर रहा है, तो दोस्तों उस कंडीशन में भी चॉइस ड्रग के रूप में आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपने पशु की सर्जरी करवाई है दोस्तों तो पोस्ट ऑपरेटिव केयर के रूप में भी आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों पशु में फ्रैक्चर के केस में, वुंड के केस में या किसी भी तरह की अदर पेनफुल कंडीशन में दोस्तों आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। दोस्तों अब बात अगर हम इस इंजेक्शन के पशुओं में रूट की करें तो इंट्रामस्कुलर और इंट्रावेनस दोनों रूट से आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। दोस्तों अब बात अगर हम इस इंजेक्शन की पशुओं में डोज की करें तो दोस्तों कैटल और बफ के केस में 4 mg पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से आप इस इंजेक्शन का यूज उनमें कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों गाय भैंस के केस में सिर्फ सिंगल डोज ही आप इस इंजेक्शन की लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपने इस इंजेक्शन को दोबारा अगर गाय भैंस में रिपीट करना है तो 48 आवर के बाद आप इस इंजेक्शन को दोबारा गाय भैंस के केस में रिपीट कर सकते हैं और उस केस में दोस्तों two M G पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से ही आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों पिग के केस में two M G पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। दोस्तों सिर्फ पिग के केस में सिर्फ इंट्रामस्कुलर ही आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं और पिग के केस में सिर्फ सिंगल डोज ही आप इस इंजेक्शन की यूज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों हॉर्स के केस में two M G पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से सिंगल डोज के रूप में आप इस इंजेक्शन का यूज पशु में कर सकते हैं। दोस्तों injection maxxtol xp एक प्रेगनेंसी सेफ इंजेक्शन है और गाभिन पशुओं में भी आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। दोस्तों injection maxxtol xp injection की ज्यादातर सिंगल डोज ही पशुओं में लगाई जाती है और बहुत ही शानदार रिजल्ट हमें इस इंजेक्शन के पशुओं में देखने को मिलते हैं। दोस्तों अब बात अगर हम इस इंजेक्शन के पशुओं में विदड्रॉल पीरियड के बारे में बात करें तो दोस्तों इस इंजेक्शन का यूज पशुओं में करने के बाद कम से कम 24 घंटे आप उस पशु के मिल्क का यूज नहीं कर सकते और कम से कम 7 दिन आप उस पशु के मीट का यूज नहीं कर सकते। तो I hope दोस्तों कि आपको मेरी ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में नए टॉपिक और उसकी फुल इन्फॉर्मेशन के साथ।